Use Euclid's Division Algorithm to find the HCF यानिकी highest common factor of 135 and 225 और दो question और दिये गए देखो इस में से मैं सरफ एक question solve करूँगा बाकी दो बिलकुल वैसे हैं वो आप फिर खुद solve कर सकते हो देखो Euclid's Division Algorithm मैंने पहले भी बहुत बार समझाया आपको कि इसको use करके हम highest common factor निकालते हैं और उसको करने के लिए आप पहले rough work में कुछ steps जो हैं उनको पहले लिख लो उससे फिर आपको actual sum लिखने में बड़ी असानी होगी करना गया आपको कि जो दो नमबर आपको given है उन में से जो बड़ा नमबर है जो बड़ा नमबर है उसको आप छोटे नमबर से divide कर दो ठीक है तो 135 तो ये 1 पही जाएगा 135 और यहां बच गया मेरे पास 0 and 90 बच गया अब 90 जो है जो remainder बचा वो आपके divisor से छोटा हो गया जैसे ही आपका remainder divisor से छोटा होता है तो आप इस remainder से divisor को divide कर दो ठीक है तो 135 यहां आ गया यह फिर से 1 पह जाएगा 90 तो ये मेरे पास कितना बच गया है यहां पे 5 and 4 again 45 जो है वो 90 से छोटा हो गया ठीक है तो अब मैं इस से 90 को divide कर दूँगा तो ये 2 पे जाएगा 90 और नीचे मेरे पास कुछ नहीं बचा कट गया पूरा जब नीचे 0 आ गया तो जो last divisor है वो हमारा hcf हो गया ठीक है तो अब इसी को use करके इसको refer करके हम यहां पे बड़े अराम से अपने सारे steps लिख सकते हैं अब हम actually exam में कैसे लिखेंगे use Euclid's division algorithm आप इसको पूरा लिख सकते हो तो इसको refer करो आप 225 is equal to 135 into 1 plus 90 225 is equal to this into this plus 90 ठीक है अब second step में 135 यहां आ गया 90 यहां आ गया तो अब इसको refer करो into 1 plus 45 135 is this into this plus 45 ठीक है और तीसे step में 90 मेरा यहां आ गया 45 यहां into 2 plus नीचे कुछ नहीं बचा है remainder 0 जब remainder 0 हुआ तब जो last divisor है this implies 45 is hcf चाहे hcf बोलो या gcd बोलो it's one and the same thing तो यह मेरा answer हो गया अब इसी तरह से आप यह दोनों sum खुद solve कर सकते हो जब आपका remainder 0 हो जाएगा जब remainder 0 हो जाएगा तो जो आपका last divisor होगा वो ही आपका hcf होगा so that's it from this tutorial keep watching mathemafia